So hello everyone, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो का टॉपिक होगा हमारा ट्रांसफर ऑफ हीट। अगर आपने अभी तक हमें हमारे social media platforms Instagram, Facebook या TELEGRAM पर ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक्स पर जाके हमें ज्वाइन कर सकते हैं इन प्लेटफॉर्म्स पर भी। तो देर ना लगाते हुए आज की वीडियो के साथ शुरू करते हैं। तो पहले हम जानते हैं heat क्या है। Heat is a form of energy that flows from a body at higher temperature to a body at lower temperature. Heat energy की एक फॉर्म है जो ज्यादा टेम्परेचर वाली बॉडी से कम टेम्परेचर वाली बॉडी की तरफ मूव करता है नेचुरल फॉर्म में। It is also referred to as thermalenergy, इसे thermalenergy भी कहा जाता है। इसकी एसआई यूनिट है जाउल, बट ज़्यादातर हम कैलोरी का इस्तेमाल करते हैं। और हमारे पास एक कैलोरी और जाउल का रिलेशन है, 1 कैलोरी इज अप्रॉक्सीमेटली 4.2 joules. आगे चलते हैं, अब हम बात करते हैं modesofheattransfer की। तो हमारे पास heat जो है वो तीन मोड्स में ट्रांसफर होती है, conduction, convection एंड radiation. ये इनके नाम है। आइए इन्हें थोड़ी डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं। तो पहले हम बात करते हैं conduction की। Conduction, it is the heattransfer that takes place when bodies are in direct contact. Bodies जब डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में हो तब जब heattransfer होती है एक से दूसरी में, उसे हम क्या कहते हैं? conduction कहते हैं। Conduction is mode of transfer in solids. Examples के तौर पे आप घर में स्टोव पे कुछ पकाते हैं, बर्नर चलता है नीचे, आपके ऊपर रखा हुआ बर्तन या यूटेंसिल गर्म होता है और उसमें रखे हुए इंग्रेडिएंट्स क्या होते हैं, पक जाते हैं। ठीक है, चलते हैं आगे, कुछ एप्लीकेशंस देखते हैं। हाँ जी, पहली क्या है, आप सर्दियां आ रही हैं, आप सभी जानते हैं, गर्म चाय आप डालते हैं, चाहे वो कप में डालें या ग्लास में डालें। सो what you observe कि ग्लास भी गर्म हो जाता है गर्म चाय के कारण, और जब आप उसे हाथ में पकड़ते हैं तो आपके हाथ भी गर्म हो जाते हैं। ठीक है, दूसरी चीज जैसे हमने डिस्कस की कि बर्नर से आप हमारे किसमें, बर्तन में चली जाती है heat. थर्ड क्या है, हाँ जी, सभी ने कभी ना कभी, सभी के साथ ऐसा हुआ होगा कि कभी ना कभी गलती से हाथ जल गया होगा। If you touch a hot stove और a vessel it may burn skin. जैसे छोटे बच्चे होते हैं, कभी आ, किसी फ्लेम को, किसी दिए को, किसी मोमबत्ती को या किसी भी चीज़ को हाथ लगा लेते हैं तो हाथ जल जाता है। आयन से भी हाथ जल जाता है कभी कभार। तो अगली उस पर चलते हैं, अगली हमारी है convection. Convection क्या होता है? It is a transfer of heat from one place to another by the movement of fluids. Fluids क्या होते हैं? फ्लूइड्स वो हैं जो फ्लो कर सकते हैं, जैसे कि हमारे लिक्विड्स एंड गैसेस। ये हमें इन दोनों चीजों में फ्लूइड्स में देखने को मिलता है, ये मोड ऑफ heattransfer. आइए इसके कुछ एप्लीकेशंस जानते हैं। तो पहली क्या है, आपने हॉट एयर बलून्स देखे जरूर होंगे, बट क्या आपको पता था they work on the principle of convection. आप जैसे कि इस वीडियो में देख सकते हैं, क्या बर्नर से हवा जो है वो गर्म हो रही है, the hot air rises up, hot air ऊपर उठती है, उस हॉट एयर की डेंसिटी कम होती है, बलून की डेंसिटी कम हो जाती है। तो बलून जब लाइट हो जाता है सराउंडिंग एयर से, it starts floating, it starts rising, वो ऊपर उठने लगता है, ठीक है। और अगर इसको नीचे लाना है तो उनके टॉप पे एक रिलीज वाल्व होता है जिससे वो क्या, गर्म हवा को बाहर निकाल देते हैं, ठंडी हवा उसकी जगह ले लेती है और बलून नीचे की ओर आने लगता है। अगली देखते हैं, अगर आपने कभी माचिस की तीली जलाई हो तो माचिस की तीली के ऊपर आप हाथ करो, उसके पास नहीं काफी ऊपर भी करो तो भी आपको क्या heat महसूस होती है। इसका भी कारण यही है कि heat आपकी जो हॉट गैसेस हैं वो ऊपर की ओर मूव करती हैं एंड convection से हमें heat महसूस होती है। अगला है हमारा लैंड एंड सी ब्रीज। ये ज्योग्राफी का पार्ट है बट इसमें भी convection एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। दिन के समय जमीन ज्यादा गर्म हो जाती है, सी समुद्र ठंडा रहता है, हवा समुद्र से धरती की ओर चलती है। रात के समय पानी धीरे-धीरे ठंडा होता है और धरती जल्दी ठंडी हो जाती है, तो, अ, हवा दूसरी तरफ से चलती है, जमीन से पानी की ओर चलती है। ये भी कन्वेक्शनल एयर करंट्स के कारण ही होता है। अगली चीज की बात करें तो अगली है हमारे पास radiation. Energy is transferred in the form of electromagnetic waves. बड़ा भारी भरकम शब्द है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। आपको पता हो आपकी लाइट, आपकी एक्सरे, आपकी UV lights, infrared lights, radio waves, cosmic rays, ये सभी आपके ईएम स्पेक्ट्रम का ही पार्ट है, ईएम उसका ही पार्ट है। इन वेव्स की ये खासियत है, इनको मटेरियल मीडियम नहीं चाहिए ट्रैवल करने के लिए, ठीक है, ये बिना किसी मीडियम के वैक्यूम से भी पास कर जाती है। क्लियर? तो इसकी कुछ एप्लीकेशंस देखते हैं। जैसे एप्लीकेशन नंबर वन है हमारे पास, धरती पर लाइट का सोर्स जो है, लाइट का एंड heat का मेन सोर्स है, that is सन। तो हमें पता है हमारे अर्थ के पास एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर के बाद क्या है, वैक्यूम है, स्पेस हैज वैक्यूम। तो ये जो सन की हीट एंड लाइट है, ये वैक्यूम से होते हुए हमारे पास धरती तक पहुँच जाती है। The heat of sun reaches earth through radiation, ये radiation के फॉर्म में हमारे पास पहुँचती है। ठीक है, अगली पे चलते हैं। तो अगली है हमारे पास, हाँ जी, आप सभी ने हमारे यहाँ पे त्योहार होता है लोहड़ी का, तो उस पे हम बॉनफायर के आसपास बैठते हैं, तो आप सभी ने देखा होगा, आप किसी भी डायरेक्शन में बैठो आपको heat महसूस होती है। ठीक है, ये भी हमारी radiation का ही यूज है। अगली चीज की देखें तो घर पे सभी के फ्रिज है, फ्रिज में क्या है, पीछे आपकी ये ऐसा स्ट्रक्चर बना होता है, इस स्ट्रक्चर से क्या है, जो फ्रिज है हमारा वो, अ, पैसिव ट्रांसफर ऑफ heat करता है, यानी कि ये फोर्स्ड ट्रांसफर होती है।
सराउंडिंग से फ्रिज जगह को क्या कर देता है, उस वाली पार्ट को ठंडा कर देता है। अंदर ठंडा है, बाहर फ्रिज वही heat रिलीज कर देता है। The radiator fins at the back of fridge, तो इनसे इनको यूज करते हुए फ्रिज क्या करता है, एक्सेसिव heat रेडिएट आउट कर देता है। ठीक है, क्लियर। अब एक फन फैक्ट आप सभी के लिए, जो माइक्रोवेव यूज करते हैं, microwave uses all the three modesofheattransfer, चाहे conduction हो, चाहे convection हो या radiation हो, टू heat the food. एक और चीज मैं आपको इसी के साथ ऐड करना चाहूंगा, माइक्रोवेव उन चीजों को गर्म नहीं कर सकता जिनमें वाटर मॉलिक्यूल्स ना हो। माइक्रोवेव की फ्रीक्वेंसी ऐसे सेट की होती है कि वो वाटर मॉलिक्यूल्स को गर्म करें, उन्हें वाइब्रेशन हो, वाइब्रेशन से क्या होंगे, वो गर्म करना शुरू कर देंगे। आशा करता हूं आप सभी को आज की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। प्लीज LIKE करें, SHARE करें अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ। हमारे चैनल Universal Academy को SUBSCRIBE जरूर करें और आगे वाले कंटेंट के लिए हमारे साथ जुड़े रहें।